Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बाइट एरेज की। तो आइए चलते हैं और पढ़ते हैं बाइट एरेज। तो बाइट एरेज शुरू करने से पहले मैं कुछ चीज़ें आपको क्लियर करना चाहता हूं ताकि जब मैं वो चीज़ बताऊं तो आपको कोई दिक्कत ना हो। पहली चीज़, वन बाइट में कितने बिट्स होते हैं? एट बिट्स होते हैं। अगर आप कंप्यूटर साइंस ब्रांच से हैं तो डेफिनेटली आप ये चीज़ समझ होंगे। अगर आप कंप्यूटर साइंस ब्रांच से नहीं है तो ये समझ लीजिए कि वन बाइट में कितने होते हैं, एट बिट्स होते हैं। और अगर आप इसके बारे में थोड़ा सा रिसर्च करेंगे गूगल पे या यूट्यूब पे तो आपको और भी जानकारी इसके बारे में मिल जाएगी। और एक हेक्साडेसिमल डिजिट जो होती है हमारी, एक हेक्साडेसिमल डिजिट जो हमारी हेक्साडेसिमल अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैं बता दूं, ये हेक्साडेसिमल नंबर्स होते हैं, जैसे हमारे लाइक डेसिमल नंबर होते हैं जीरो वन टू थ्री फोर, उसी तरह से हमारे हेक्साडेसिमल नंबर भी होते हैं। बट यहाँ पे डिफरेंस ये होता है कि जैसे कि आप डेसिमल नंबर की जब बात करते हैं तो वहाँ पे टेन होता है, राइट, नाइन के बाद टेन आता है। मगर जब हम हेक्साडेसिमल की बात करते हैं तो वहाँ पे A B C D E F तक की वैल्यू आती है। तो इसके बारे में भी थोड़ा सा आप पढ़ सकते हैं, अगर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से नहीं है तो आपको समझ में आ जाएगा। वैसे आपको ये लेक्चर समझ में आ जाएगा, उसके लिए आप परेशान मत होइए। बट हाँ, अगर आपको उसके बारे में थोड़ा और जानना है कि हाँ ये क्या होता है तो आप एक बार डेफिनेटली उसको रिसर्च कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं अपने एंड से। Everything that will be stored in the byte array will be in the form of hexadecimal digit. बस इस लाइन को एक बार रीड कर लीजिए। मैं चाहता हूं कि आपके दिमाग में रहे जब मैं आपको हेक्साडेसिमल, मतलब मैं जब आपको बाइट एरे पढ़ाऊं, मतलब कि जो भी चीज हम बाइट एरे में स्टोर करेंगे वो किस फॉर्म में स्टोर होगी, हेक्साडेसिमल डिजिट के फॉर्म में एक तरह से स्टोर होगी। और ये चीज पूरी क्लियर कर दूंगा मैं, उसके लिए आप घबराइए नहीं। चलते हैं अभी रिमिक्स आईडी में और वहां पे प्रैक्टिकली समझते हैं बाइट एरे को और इन सारे पॉइंट्स को। ओके, तो हम लोग आ गए अपनी रिमिक्स आईडी पे और आप समझते हैं कि बाइट एरे क्या होती है। तो बाइट एरे समझने से पहले इसका सिंटेक्स समझ लेते हैं, तो हमें समझ में आ जाएगा कि बेसिकली किस तरह से बाइट एरे हमारी वर्क करती है। तो लेट्स से मुझे जब बाइट एरे को बनाना होता है या क्रिएट करना होता है तो मैं क्या करता हूँ, तो हमें सिंपली लिखना होता है बाइट्स। एक तरह से आप समझ सकते हैं, लाइक ये डेटा टाइप ही समझ सकते हैं बाइट्स। अब इसके सामने मैं क्या कर सकता हूँ, वन से लेकर थर्टी टू तक की कोई भी वैल्यू लिख सकता हूँ। और मैं जो भी वैल्यू लिखूंगा उतने ही नंबर ऑफ बाइट्स क्रिएट हो जाएंगी। मतलब अगर मैं एक बाइट में कितनी बिट्स होती हैं, एट बिट्स होती हैं, राइट। तो अगर मैं दो बाइट क्रिएट करता हूँ तो सिक्सटीन बिट्स एक तरह से हमारे लिए क्रिएट हो जाएंगी। तो लेट्स से मैं शुरू करता हूँ थ्री बिट्स से ही, ठीक है। अब मैंने थ्री बिट्स लिया, अब इसके बाद हम लोग उसको पब्लिक करेंगे और बी वन करेंगे। अच्छा, अब बहुत से लोगों के मन में ये कंफ्यूजन होगा, इसमें तो कोई भी हमने यहाँ पे ब्रैकेट्स, मतलब जो स्क्वायर ब्रैकेट जो अभी तक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में चलता रहा है ना कि स्क्वायर ब्रैकेट लगाते हैं, अभी इससे पहले जो हमने फिक्स साइज एरे भी पढ़ी वहाँ पे भी हमने क्या लगाया था, एक स्क्वायर ब्रैकेट लगाया था। बट इसमें इस तरह की कोई भी जरूरत नहीं पड़ती है। सिंपली ये जो बाइट्स थ्री है ना, इसी के थ्रू एक एरे क्रिएट हो जाती है। और ये चीज़ मैं भी आपको करके दिखाऊंगा कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। तो हमने एक अपनी बाइट एरे बना ली है। इसी तरह से हम चाहे तो bytes two, bytes one, bytes three, मतलब इस तरह से हम जितनी चाहे उतनी एरे बना सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट एरे बना सकते हैं। लेट्स से ये हमारे एक तरह से क्या है, और इसको लेट्स से यहाँ पे थ्री कर देते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। और इसी तरह से लेट्स से मैं एक और बना के दिखा देता हूँ। लेट्स से बाइट्स पब्लिक पब्लिक एंड ये हो गया लेट से बी टू ठीक है, अगर मैं बी टू बना रहा हूँ तो लेट से मैं नंबर ऑफ़ बाइट्स टू ले लेता हूँ। ठीक है तो अभी समझ में आएगा ये बाइट्स टू बाइट्स थ्री का क्या मतलब है, अभी आपको सब क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे एक तरह से मैंने दो, तीन बाइट्स की एक एरे बनाई राइट थ्री Bytes array बनाई है। एक तरह से आप इसको समझ सकते हैं। और यहाँ पे बेसिकली मैंने टू Bytes array बनाई है टू Bytes arre बनाई है। तो आइए इसमें पहले वैल्यू सेट करके देखते हैं, या फिर बिना सेट के ही चलिए एक बार इसको देखते हैं कि ये दिखती कैसे है। तो इसको हम लोग करेंगे कंपाइल, कंट्रोल प्लस एस किया और ये कंपाइल हो गया। हम लोग आएँगे अपने डिप्लॉय वाले में और इसको डिप्लॉय किया। अब यहाँ पे आइए, ये देखिए हमारी दो वैल्यूज दिख रही हैं बी टू और बी थ्री। तो बी थ्री में क्या होगी, थ्री बाइट्स होंगी और इसमें बी टू में क्या होगी, टू Bytes होंगी। अच्छा, अगर मैं अभी इस पर क्लिक करूंगा तो वैल्यूज क्या होंगी इस समय, क्योंकि हम मैंने जैसे बताया है कि हमारी जो solidity है उसमें नन और नल का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट इसमें वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। ठीक है, तो आइए चेक करते हैं। ओके, मैंने बी टू क्लिक किया, हम्म, मगर ये क्या, ये जीरो तो नहीं है, ये तो कुछ zero into zero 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 है। अच्छा, बाई थ्री भी चेक कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे भी जीरो इंटू जीरो, इसका क्या मतलब है? अब इसका मतलब समझिए, मैंने जैसे कि बताया था अपनी स्लाइड में कि हम जब बाइट एरे की बात करते हैं तो कोई भी चीज़ जो उसमें स्टोर होती है वो हेक्साडेसिमल के फॉर्म में स्टोर होती है। तो क्योंकि अगर आप ध्यान से देखेंगे, मैंने ये भी बताया था कि एक बाइट में दो हेक्साडेसिमल होते हैं, तो यहाँ से आप उस तरह से इसको रिलेट कर सकते हैं। वैसे तो कॉन्सेप्ट थोड़ा और डीप में, अगर लाइक अगर आप इसको डेप्थ में समझना चाहते हैं तो आपको समझना होगा कि बिट्स से बाइट्स कैसे कन्वर्ट होती हैं या फिर हेक्साडेसिमल किस तरह से बनाए जाते हैं बाइनरी नंबर से, तब आपको एक कॉन्सेप्ट वैसे ज़्यादा क्लियर होगा। बट मैं आपको एक ओवरव्यू देने के लिए बता दूं, जैसे यहाँ पे मैंने बताया था कि वन बाइट में हमारे दो हेक्साडेसिमल नंबर होते हैं, राइट। क्योंकि यहाँ पे हमने कितनी बाइट बनाई, दो बाइट बनाई, क्योंकि बी टू है, राइट, तो हमने दो Bytes बनाई है और दो Bytes बनाई है तो इसलिए हमारे पास टू इंटू टू मतलब एक तरह से फोर हेक्साडेसिमल एक तरह से आप समझ सकते हैं हो गए। कुछ इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। ठीक उसी तरह से बी थ्री में भी देखिए, तो यहाँ पे हमारे पास कितने हेक्साडेसिमल एक तरह से हो गया, सिक्स। अच्छा, मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये हेक्साडेसिमल है, क्योंकि ये जो क्रॉस का साइन आप देख रहे हैं ये बेसिकली हेक्साडेसिमल नंबर को ही डिनोट करने के लिए शो किया जाता है। अभी मैं इसको और क्लियर कर देता हूँ, अभी आप इसके लिए घबराइए नहीं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो बेसिकली अभी के लिए बस समझ लीजिए कि बी टू में भी जीरो है बाय डिफॉल्ट और बी थ्री में भी बाय डिफॉल्ट जीरो है। अभी के लिए बस इतना समझ लीजिए। अभी आपको चीज़ और मैं क्लियर कर दूंगा इस एग्जाम्पल के बाद। लेट्स से मैं इसमें कोई वैल्यू सेट करना चाहता हूँ, लिखूंगा फंक्शन, फंक्शन सेटर और लेट्स से मैं इसको करता हूँ पब्लिक। ठीक है, अब मैं यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज डालता हूँ। लेट्स से मैं बात करता हूँ जब बी थ्री की, तो मैं लिखूंगा बी थ्री और इसके अंदर वैल्यू लेट्स से मैंने डाल दी ए बी एंड सी। ठीक है, और उसी तरह से लेट्स से मैंने लिया आपका बी टू और इसके अंदर वैल्यू मैंने डाल दी लेट्स से सिर्फ और सिर्फ ए बी। ठीक है, अब इस एग्जाम्पल से आपको काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा। अब मैंने इसको किया कंपाइल, अब इसको हम लोग करेंगे डिप्लॉय और अब आते हैं अपने कॉन्ट्रैक्ट पे।
अब देखिए तो B2 में और B3 में मैंने कुछ पर्टिकुलर वैल्यू डाल दी राइट तो पहले ये चेक करते हैं कि B3 में क्या है। तो मैंने किया क्लिक B3 पे। अब ओके यहाँ पे क्या हुआ, कुछ अच्छा सॉरी मैंने सेटर को तो कॉल ही नहीं किया। हाँ अभी B3 में तो जीरो है, अभी हम लोग सेटर को कॉल करते हैं। अब मैं कॉल करता हूँ B3 को और आप देखिए यहाँ पे वैल्यू क्या आ रही है sixty one sixty two sixty three oh my god मतलब फिर से मैं तो कंफ्यूज पे कंफ्यूज किया जा रहा हूँ। अभी मैं कह रहा था कि इसमें पता नहीं ए बी सी डाला था, अब ये sixty one sixty two sixty three क्या है। तो आइए अब इसको समझते हैं हमारे गूगल पे चल के। ओके तो हम लोग आ गए अपनी आस्की टेबल पर और अब हमारे सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे एट the end. तो ये देखिए यहाँ पे आते हैं, ये देखिए ए बी सी। अब मैंने ए बी सी को वहां पे अगर आप वैल्यूज देखेंगे तो क्या आ रही है 61, 62 और 63। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि ये जो ए बी सी है ये क्या है, आपके कैरेक्टर्स हो गए, राइट। ये आपकी कैरेक्टर की एक तरह से टेबल हो गई और ये कैरेक्टर बेसिकली किस फॉर्म में डिनोट हो रहे हैं, आपके हेक्साडेसिमल नंबर में डिनोट हो रहे हैं। इसीलिए मैंने शुरू में ही बताया था कि बाइट आपकी एरे में जो भी नंबर सेव होते हैं, राइट, जो भी वैल्यू सेव होती है वो आपकी हेक्साडेसिमल के फॉर्म में होती है। तो ए को हेक्साडेसिमल क्या है 61, बी का हेक्साडेसिमल क्या है 62, सी का हेक्साडेसिमल क्या है 63। इसीलिए आप यहाँ पे जब आते हैं तो आप देखते हैं ए बी सी का क्या आ रहा है 61, 62 और 63। तो इसी तरह ये चीज़ होती है। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, अभी पहले एक बार B2 देखते हैं और फिर चलते हैं अपनी स्लाइड पे और उसको समझते हैं कि यहाँ पे एरे कहाँ पे आ रही है। तो पहले ये B2 देखते हैं, तो B2 में भी देखिए वैल्यू क्या आ रही है 61, 62, क्योंकि A और B की वैल्यू क्या है 61, A की वैल्यू है 61 और B की वैल्यू है 62। तो आइए अब इसको देखते हैं अपनी पावर पॉइंट पे कि वहां पे बेसिकली हो क्या रहा है। तो ये आगे हम लोग अपने पावर पॉइंट पे अब हम लोग देखेंगे कि बेसिकली हो क्या रहा है बिहाइंड द सीन. तो बिहाइंड द सीन जब हम लोग करते हैं byte three public B one equal to A B C, तो वो कुछ इस तरह से होता है। तो यहाँ पे आपके ये देख रहे हैं, जैसे आपने किया bytes three public B one, तो बेसिकली मैं यहाँ पे बी वन किया, बी थ्री भी आप मान सकते हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये वेरिएबल है। तो यहाँ पे ये देखिए आपकी ए होगी, ये आपका बी हो गया और ये आपका सी हो गया। बस फर्क ये है कि ये इंकोड किस फॉर्म में है, ये हेक्साडेसिमल फॉर्म में है, तो इसीलिए ये कुछ इस तरह से शो हो रहा है। और इसकी इंडेक्सिंग क्या है, 0 1 एंड 2। तो ये नॉर्मली अगर आप ध्यान से समझेंगे तो सिंपली एक एरे है। एरे में जब आप कोई पर्टिकुलर वैल्यू डाल रहे हैं तो वो कैसे सेव हो रही है, वो हेक्साडेसिमल फॉर्म में सेव हो रही है। इतना भी अगर आप समझ रहे हैं तो बहुत है और इतना समझना भी काफ़ी है इस पर्टिकुलर लेक्चर को समझने के लिए कि आपने एक एरे बनाई जो कि बाइट फॉर्म की थी, उसमें वैल्यू सेव हो रही है हेक्साडेसिमल फॉर्म में। तो आप कोई भी वैल्यू यहाँ पे मतलब अगर स्टोर करेंगे तो वो किस फॉर्म में होगी, हेक्साडेसिमल के फॉर्म में होगी, और इसलिए इस तरह से वो वैल्यू क्या हो रही है, स्टोर हो रही है। तो आई होप अब आपको समझ में आएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ कि कैसे ये बाइट्स एरे बनती है और क्यों इसे एरे कहा जाता है, क्योंकि बाइट्स जैसे मैंने आपको अभी दिखा भी दिया पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के थ्रू कि किस तरह से बिहाइंड द सीन वर्क करी है ये हमारी एरे। अच्छा, अब इसमें एक दो पॉइंट जो काफी इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होना चाहिए। लेट्स से अगर मैं यहाँ से कोई एक पर्टिकुलर, जैसे अब यहाँ पे बाइट्स बी टू है और बी टू में मैंने दो वैल्यूज डाली थी, जो दो वैल्यूज वहाँ पे हेक्साडेसिमल फॉर्म में स्टोर हो गई थी। अगर मैं क्या करता हूँ, जो मेरी एरे की साइज है, तो बेसिकली अभी हमारे पास दो साइज है, राइट, मतलब दो बाइट्स हम स्टोर कर सकते हैं। अगर लेट्स से मैं एक तरह से एक ही स्टोर करता हूँ तो इससे क्या होगा, पैडिंग होगी, पैडिंग ऑफ जीरो हो जाएंगी जो कि एट द एंड मतलब आपके अटैच हो जाएंगी एरे से। अब इसका क्या मतलब है, तो चलिए इसको मैं करता हूँ पहले कंपाइल, तो आपको समझ में आएगा मैं क्या कह रहा हूँ। ठीक है, इसको चलिए ठीक है, इसको रहने देते हैं और इसको करते हैं फिर आके डिप्लॉय। और अब यहाँ पे आते हैं, ये देखिए अब ये चीज़ देखिएगा। तो बेसिकली अब B2 में स्पेस कितनी बाइट्स की थी? दो बाइट्स की थी। मैंने वैल्यू कितनी डाली? एक डाली। अगर अब मैं यहाँ पे B2 की वैल्यू देखूँगा तो अभी तो जीरो है, अब मैं सेट कर देता हूँ, अब B2 देखिए। तो बेसिकली यहाँ पे ए की वैल्यू क्या हुई? 16 बट जो रिमेनिंग वैल्यू क्या हो गई? जीरो हो गई। तो बेसिकली जब आप कोई वैल्यू यहाँ पे अपनी इस एरे में एंटर करते हो और उस उस पर्टिकुलर वैल्यू का साइज़ आपकी एरे की साइज़ से छोटा होता है तो क्या होता है? ऑटोमेटिकली वहाँ पे जीरो एट द एंड जुड़ जाता है। तो यही चीज़ यहाँ पे हो रही है, अगर आप ध्यान से देखेंगे। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आएगी कि मैं क्या कह रहा हूँ। और दूसरी तीस मतलब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस पर्टिकुलर लेक्चर की वो ये है, मैं जानता हूँ काफ़ी चीज़ें इस पर्टिकुलर लेक्चर में, मगर ये चीज़ समझना ज़रूरी है, वो ये होती है कि हमारी बाइट एरे एक तरह से, ये हमारी एक तरह से इम्यूटेबल होती है। इम्यूटेबल का मतलब ये है कि आप किसी एक पर्टिकुलर इंडेक्स में कोई वैल्यू चेंज नहीं कर सकते। जैसे कि अगर लेट से मैं चाहता हूँ कि लेट से यहाँ पे ही करते हैं, इसको हटा देते हैं, इसका काम नहीं है। लेट से बी थ्री की जो इंडेक्स वैल्यू ज़ीरो है ना, मैं उसमें कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू लेट से डी डालना चाहता हूँ। ठीक है, मैंने पहले एबीसी डाली, मैं चाहता हूँ नहीं अब एबीसी ना रह गए, जो जीरोथ इंडेक्स है उस पर क्या वैल्यू आ जाए, डी किया जाए। तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। मैं इसको यहाँ पे करता हूँ कंपाइल और आप देखेंगे यहाँ पे क्या आ गया, सॉरी इसको पहले यहाँ पे लगा देता हूँ, अब करता हूँ कंपाइल, तो अब आप देखेंगे यहाँ पे क्या आ गया, एरर आ गया। Single bytes array, single bytes in fix bytes arrays can not be modified. तो मतलब क्या कह रहा है कि आप इस तरह से इसमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते, एक तरह से ये क्या है, इम्यूटेबल है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी होगी। तो आइए अब इसको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को सारे समराइज कर लेते हैं ताकि आपके मन से सारा डाउट मतलब पूरी तरह से हट जाए। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वो जो भी हमारी एरे बनती है वो कुछ इस फॉर्म से स्टोर होती है। फिर आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अब बात कर लें। Bytes arrays can not be modified, तो ये चीज़ मैंने आपको करके भी दिखा दिया कि बाइट्स एरे जो होती है वो मॉडिफाई नहीं होती, आप एक तरह से ये इम्यूटेबल होती हैं, तो इसमें आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते किसी एक पर्टिकुलर इंडेक्स पे। Padding of zero is added at the end if the value if the value by which the array is initialized does not occupy the entire space. ये भी चीज़ मैंने आपको दिखाई कि अगर आप एक पर्टिकुलर एरे लेते हैं, लेट्स से तीन बाइट्स की, और आप उसमें सिर्फ एक बाइट की वैल्यू डाल रहे हैं, तो क्या होगा, जो रिमेनिंग पार्ट होगा, जो रिमेनिंग एरे का होगी, उसमें वैल्यू ऑटोमेटिकली जीरो ऐड हो जाएगी, पैड हो जाएगी। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो प्लीज़ उसे कमेंट करिए, मैं डेफिनेटली उसको सॉल्व करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि मैं रोज नए वीडियो अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल पे आने वाले टाइम में आप नए नए कोर्सेज भी देखेंगे। तो अब तक के लिए बाय बाय।